पेसे तो देखा जाए तो योग में काफी स्टेफ होती है जो ब्यक्ति प्राता काल करना शुरू कर देते हैं लेकिन आज हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ योगा की आसान स्टेफ जिनसे आपको मिल जाएगा कई सारी बीमारियों से हट तक आराम योगा की सबसे पेली इस्टेफ भुजंग आसन इस आसन से ब्यक्ति डिप्रेशन जैसी समस्याओं से आसानी से निजात पा सकता है कमर का दर्द, गर्दन दर्द, कंदे में होने वाले दर्द में भी आराम मिलता है शरीर की हड्डिया भी इससे काफी मजबूत होती है की तरफ जुकाओं करें पेट में दर्द और पीट में होने वाले दर्द में इस योग आसन को बिल्कुल भी न किया जाए हानिया के रोग से ग्रसिद व्यक्ति ये आसन को नहीं करना चाहिए, गर्वती महिला को ये आसन का बिलकुल ही उपयोग नहीं करना चाहिए दूसरा हम बात करते हैं मतश्य आसन की, इस योग आसन से सरीर को काफी मजबूती प्रदान होती है इसे व्यक्ति के चेश्ट और फेंपरों का विकास होता है, महिलाओं में गरवाश है, मासिक धर्म जैसे रोग ठीक हो सकते हैं, पेट की चर्वी कम होती है, खांसी जैसी समस्याओं को ये समाप्त कर देता है मतश्य आसन के बीपी के पेशन जिनका हाई और लो होता है, उन पेशन को इस प्रकार के आसन नहीं करना चाहिए, करदन या पीट के निचले वाले हिस्से में पेन हो, एसे समय व्यक्ति को इन आसन को कतही न करें, माइगरेशन, डिप्रेशन जैसी समस्याओं से ग्रसिद ब्यक्ति ये आसन नहीं उपयोब करना चाहिए, और तीसरा आसन बताने जा रहा है हम नो का आसन, ये आसन शरीर के पेट और साइट की चर्मी को कम करता है, पेट कमर और रीट की अडियों में लाप देता है, डियाविटी जैसी भीमारियों से ग्रसिद ब्यक्ति को काफी फायदेमन्द इस आसन से हो सकते हैं, शरीर के कंदों गुत्नों में गर्द होने पर इस प्रकार का आसन हमें नहीं करना चाहिए, जिस व्यक्ति को इस प्रकार के आसन से चक्कराते है, उनको भी यहीं नहीं करना चाहिए, जब लोकल एटीम की टीम ने योग ट्रेनर सन्य चौरसिया से बात की तब उन्होंने बताया कि ये तीन आसन व्यक्ति को कम से कम अपने सामर्त के हिसाब से करना चाहिए तीस सेकेंड से शुरू कर मिनिवम से लेकर मैक्सिमम एक से दो मिनिट तक व्यक्ति इस तरह के आसनों को कर सकता है और काफी हद तक बीमारियों से उनको इन आसनों से लाब मिल सकता है हम हलो दोस्तों मैं सञे चौरसिया यूगा टेनर आज मैंने जो आसन किये स्वचंग आसन नौक आसन और मस्त आसन इन तीनों के मैं लाब बताता हूं कैसे करना है सबसे पहले बुचंग आसन धियान रहे कोई भी आसन करने के पहले हमें खाली पेट होना चाहिए और उसके बाद जो इस क्रिया को किया जाता है, इस आसन को किया जाता है, सबसे पहले हम पेट के बलेड़ जाते हैं, सौस भरते हुए हम यह था संबब, जितना पीछे हम जा सकें, उतना हम पीछे जाएंगे, सौस को रोकके रखेंगे, इसका इनिसियल टाइम मिनिम्ट 10 सेकेंड, हम जितनी देर आप एक स्वास भरके फैंपड़ों में रोक सकें उतनी देरे इसे कर सकते हैं इसके लाव हैं पाचन के लिए अच्छा होता है दूसरी बाद थाइरड में आरा मिलता है तीसरी बाद मेरीदर्ण नहवारा मजबूत होता है रीट की अद्टी मजबूत होती है चौथी बात पेट की चर्वी है, दीरे दीरे इससे कम होती है, यह तो फायदा हो गए, नुकसान इसके जहें, बेक साइड हम जितना हम पीछे जाते हैं, जोर जवस्ती के साथ नहीं जाएं, अगर किसी को पेट दर्द है, या फिर रीड की अड़ी में समस्या आए, तो इसक काइन कोड बहुत मजबूत हो जाती है, अगर हम नियमत रूप से करते हैं, और तीसरा आसन हमारा नौका आसन, रीड के अड़ी के लिए बहुत फायदे बंदे पाचन के लिए बहुत अच्छा होता है इससे, और इसके अलावा हमारे पेट की जो चर्वी है, इससे कम होती किये और ध्यान रहे कोई भी आसन अपनी सामर्त के अनुसार करें, सवी आसन जो तीनों में बताएं, इनिसियल टाइम 35 सेकेंड, 30 सेकेंड और अधिक से अधिक एक मिनट या दो मिनट तक आप कर सकते हैं, यह था संबब अपने सामर्त के अनुसार, अगर इन आसनों को तो आपको बहुत सारे लाव होंगी, इसे कीजिए और इसका अनंदी, धनला